नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का दिन का दूसरा मुकाबला Assam premier league club T twenty championship का है, जो कि एनएसएस और एसटीसी के बीच में खेला जाना है। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मानो तो आपके लिए बहुत अच्छा खासा ये मैच जा सकता है। वीडियो को ध्यान से देखोगे, I hope जो बता रहा हूँ उसे फॉलो करोगे और उसी के हिसाब से चलोगे तो आप अच्छे खासा इसमें विन कर जाओगे। कितना इन्वेस्टमेंट करना है, कौन से मेंबर वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, सारा कुछ इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट कब ज्वाइन करना है, तो ये सारा कुछ आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखोगे, समझ के चलोगे और उसके बाद अपना इन्वेस्टमेंट प्लान सेट करोगे, ठीक है। तो चलेंगे हम लोग स्टैट्स के ऊपर। एनएसएस और एसटीसी का जो स्टैट्स रहने वाला है उसके बारे में पहले डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे dream11 team के ऊपर और उसके बाद डिस्कस कर लेंगे। देखो एनएसएस के अगर प्लेयर के बारे में बात करेंगे तो ये सारे प्लेयर आपको विद बैटिंग ऑर्डर खेलते हुए दिख जाएंगे, जो कि लास्ट वाले मैचेस के हिसाब से मैं बता के चल रहा हूँ। लास्ट वाले मैचेज में एनएसएस की टीम खेली थी और उसमें ये इन्होंने हार रखा था, ठीक है। लास्ट वाले मैच हार के रही इनकी टीम और बहुत ही बुरी तरह हारी थी। तो मैं आपको बता दूंगा कि कौन से प्लेयर इनके तरफ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसे रोटेट करके चलोगे अपनी टीम में। सबसे पहले इससे पहले मैं बता दूंगा आपको कि टेलीग्राम से अगर आप अभी तक मेरे नहीं जुड़े हो तो सबसे बड़ा गलती यहीं पे कर रहे हो आप। टेलीग्राम से जाकर के जुड़ जाओ, बहुत सारे लोग विन कर रहे हैं, आप भी कर सकते हो, कुछ करना नहीं है। टेलीग्राम से जुड़ जाना है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं लगने वाला है। तो जाओ जल्दी से जाकर के ज्वाइन हो जाओ। बाकी हम लोग मिलते हैं जल्दी ही। तो चलो जल्दी से यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं इनके प्लेयर का स्टैट्स के बारे में, ठीक है। तो ये अर्जित जता, सौरभ देव, बिरोज देव, मतलब जो भी आपको खेलते हुए दिख जाएंगे, विथ बैटिंग ऑर्डर खेलते हुए दिख जाएंगे। चलो इनका स्टैट्स जल्दी से देख लेते हैं। इनका स्टैट्स देखोगे तो अरिजीत दत्ता आपको ओपनिंग करता हुआ दिख जाएगा, बाईस का एवरेज भी ओवरऑल इनका करियर का स्टैट्स पैंतीस मैच में, तो अच्छे खासे ये प्लेयर आपको बन सकता है। तो आप अपनी टीम में बिल्कुल रोटेट करके चलोगे, इसे बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ नहीं करोगे, ठीक है। सौरभ दे है अड़तालीस मैच में उनतीस का एवरेज है, बयालीस विकेट है, तो ये भी तुम्हारे ठीक ठाक सेक्शन में रहेगा, तो इसे भी अपने टीम में रोटेट कर लोगे। देखो जो ये इमोजी मैंने लगा रखा है ना भाई, ये हंसता हुआ इमोजी अगर जिस प्लेयर के एंड में लगा हुआ रहेगा, समझ लो उसे प्लेयर इंपॉर्टेंट है, उसे लेकर के चलना ही चलना है। और ये इमोजी जोन में रहेगा ना, समझ लो उस प्लेयर घटिया है, लेना ही नहीं है अपनी टीम में। और जहाँ ये भी रहेगा और ये भी रहेगा, वो समझ लो एवरेज प्लेयर है, डिसेंट प्लेयर है, ठीक है। तो बाकी मैंने आपको सारा कुछ समझा ही रखा है, तो देख के चलोगे। सौरभ दे है आपके लिए बेस्ट पिक में रहेगा, because देखो इसका उनतीस का एवरेज भी है, बयालीस विकेट भी है, वो भी अड़तालीस मैच में। लास्ट वाले मैच में चार ओवर का बॉलिंग भी किया था। रिसेंटली जो मैंने यहाँ पर मैचेज खेले हैं उसका रिकॉर्ड भी यहाँ पर मैंने लिख रखा है, तो अपने टीम में ट्राई कर लोगे आप, ठीक है। बिजोय देव के बारे में बात करेंगे तो तेरह मैच में तीन सौ एक रन है, तीस का एवरेज है और बीस विकेट है, तो ये भी आपके लिए बेस्ट चॉइस में रहेगा। अच्छे खासा बैट्समैन है, ठीक है, और बैटिंग भी अच्छा कर लेता है, बॉलिंग भी अच्छा कर लेता है। लास्ट वाले मैचेज में कंप्लीट चार ओवर का बॉलिंग भी किया, प्लस बैटिंग भी अच्छा खासा पोजीशन पे किया, फर्स्ट डाउन तो देख के चलोगे। नयन दास मैं अभी के लिए नहीं आपको रिकमेंडेशन दूंगा, ओवरऑल कैरियर का स्टैट्स भी इसका कुछ नहीं बोलता है और यहाँ पर रिसेंटली जो खेला है उसमें भी खास परफॉर्मेंस नहीं है। विकास चेटरी के बारे में बात करेंगे तो संतावन मैच में आठ सौ पैंतालीस रन, तेईस का एवरेज और एक सौ बाईस विकेट। इस बंदे को तो बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना। और कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए चॉइसेस में सबसे बेस्ट चॉइस यही रहेगा, ठीक है। बंदा खेलेगा तो आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन आंख बंद करके इसे grand league as well small league दोनों में रोटेट करके चल लेना। ध्रुव ज्योति दास के बारे में बात करेंगे तो पच्चीस मैच में चार सौ पाँच रन है, बाईस का एवरेज है और तीस विकेट है बंदे का। तो ये भी आपके लिए चार ओवर में कंप्लीट अच्छा खासा बॉलिंग कर लेता है, विकेट चटका लेता है, बैटिंग भी अच्छा कर लेता है, तो इसको भी थोड़ा अपनी टीम में रोटेट करके चल लोगे आप। जुबैर अहमद खेलेगा भी तो ग्रैंडली फोकस करो, सत्यव्रत कुमार खेलेगा भी तो ग्रैंडली फोकस करो। एक तो बैटिंग ऑर्डर इसका बहुत नीचे है सत्यव्रत कुमार का, मुझे नहीं लगता इसके बैटिंग आने के चांसेस हैं, तो देख के चलोगे, ग्रैंडली फोकस करोगे। उदय शंकर दास के बारे में बात करेंगे तो उनतीस मैच में चौवालीस विकेट है इसका, तेरह का एवरेज है, मुझे कुछ खास लगा नहीं है, थोड़ा देख के चलोगे। दीपन कुमार दास भी मुझे कुछ खास नहीं लगा, एक तो बंदे का उन्नीस का एवरेज है और प्लस चौवालीस मैच चौवालीस विकेट, तो कुछ ज़्यादा मैटर करता नहीं है, तो ग्रैंडली फोकस करोगे आप इसको। राहुल सिंह है, सत्रह मैच में बाईस विकेट है और एक रन एक विकेट है इसका, तीन ओवर का बॉलिंग करते हुए, तो थोड़ा देख के चलोगे, ये भी आपके लिए बेस्ट चॉइस में रहेगा। बाकी यहाँ से तो मैंने यहाँ पर आपको बेंच के ये सारे प्लेयर मैंने लिख रखे हैं, देखो यहाँ से बेंच के हो जाते हैं Dhruvendu Krishnan Das wicket keeping section से, सत्यम चेटरी हो जाते हैं, अभिषेक ठाकुरी, मोनिश दे, अमनजीत दुलागुरु और अरबन भट्टाचार्य जी। अगर इनमें से कोई खेलेगा तो विथ स्टैट्स में टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, तो टेलीग्राम से मेरे जुड़ना बिल्कुल नहीं मत भूलना। कैसे जुड़ोगे, इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसे आप जाकर के ज्वाइन हो सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा आपका नहीं लगने वाला है। तो भाई किस बात की देरी कर रहे हो, बहुत सारे लोग विन कर रहे हैं, आप भी विन कर सकते हो, जाकर के ज्वाइन हो जाओ। बाकी मैं तो आपको समझा ही रहा हूँ, अब मैं इससे ज़्यादा तो कुछ कर नहीं सकता हूँ। बाकी आपका खुद का पैसा है, खुद का इन्वेस्टमेंट है, आप जैसे चाहो वहाँ यूटिलाइज कर सकते हो। सबसे पहले मैं बता दूँ, वीडियो अच्छी लग रही है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, जल्दी से एक लाइक कर दो। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ फर्स्ट इंप्रेशन में आपको हमारी वीडियो मिल जाए। और बाकी तो आप खुद समझदार हो, आप समझ सकते हो कि मैं क्या बोल रहा हूँ, किस हिसाब से बोल रहा हूँ, ठीक है। चलो अब यहाँ से मैं बात करता हूँ एसटीसी के प्लेयर के बारे में। तो एसटीसी के प्लेयर के बारे में अगर मैं बात करूँ तो इनकी भी, इनका भी वही हालत है जो एनएसएस का रहा है, लेकिन एसटीसी की टीम कंपेयर करोगे ना एनएसएस से, तो इनकी टीम देखो, इनके प्लेयर के स्टैट से बात करने से पहले मैं आपको इनके टीम के बारे में बता देता हूँ थोड़ा कि एसटीसी की टीम जो थोड़ा सी ज़्यादा ये आपको स्ट्रॉन्ग करती हुई दिख जाएगी कंपेयर टू एनएसएस की टीम से, ठीक है। तो थोड़ा ये नोटिस करोगे आप दिमाग में और उसके बाद अपना टीम वगैरह सेट करोगे। जो मैं एक अभी वीडियो कुछ दिन में लाऊंगा यार आप लोग के लिए, जिसमें मैं ये बताने वाला हूँ ना कि आपको dream11 का टीम कैसे क्रिएट करना चाहिए, कैसे आपको खेलना चाहिए, क्या इन्वेस्टमेंट प्लान करना चाहिए, तो मैं सारा कुछ आपके साथ शेयर करूँगा। कुछ दिन के बाद आपको वीडियो मिल जाएगा मेरे इसी चैनल पर, तो बिल्कुल भी जुड़ना मत भूलिएगा आप लोग। तो बाकी यहाँ से मैंने सारा कुछ बता दिया है, चलो जल्दी से स्टैट्स के ऊपर चलते हैं। बेंच के ये सारे प्लेयर रहने वाले हैं। संजीव बर्मन के बारे में देखो, ये बंदा ओपनिंग कर रहा है प्लस बॉलिंग चार ओवर का डाल रहा है, विकेट भी निकाल लिया लास्ट वाले मैच में तीन विकेट, कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे खासे चॉइसेस में रहेगा, बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करोगे। सुरजीत राज कोनवर के बारे में बात करेंगे, ओवरऑल कैरियर का स्टैट्स भी इसका ठीक ठाक है, छब्बीस का एवरेज है, पच्चीस विकेट, पचास विकेट भी है और बयालीस मैच में, तो देख के चलोगे। सुरजीत राज कोनवर के बारे में बात करेंगे, एक तो ओपनिंग कर रहा है, उनतीस का एवरेज भी है, इस मैच में आपको अच्छा खासा करता हुआ दिख जाएगा, अपने टीम में बिल्कुल रोटेट करके चल सकते हो। सांभव अग्रवाल के बारे में बात करेंगे तो इकतालीस मैच में पाँच सौ सोलह रन है, सोलह का एवरेज है, चौदह विकेट है, तो अच्छे खासा परफॉर्मेंस बिल्कुल ही कर सकता है आपके लिए, देख के चलोगे। सोलह रन भी है इसका, तो मुझे नहीं लगता है कि कल के मैचेज में आपको ज़्यादा कुछ करता हुआ दिख जाए, बट अगर कर जाता है तो कोई इशू नहीं है, बट मैं अभी के लिए इसे रोटेट नहीं करूँगा। प्रत्यूष बोरा के बारे में बात करेंगे तो तिरपन मैच में नौ सौ बत्तीस रन, पच्चीस का एवरेज, छत्तीस विकेट, अच्छे खासा परफॉर्मेंस यहाँ पर। ओवरऑल कैरियर का स्टैट्स भी बहुत अच्छा है, यहाँ पर भी रिसेंटली जो खेला है उसमें भी अच्छा है, तो बिल्कुल रोटेट करोगे। इरफान अंसारी खेलेगा भी तो उसको ग्रैंड भी रोटेट करोगे, because इसका बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है यार। सत्यम का भी उसी वजह से मैं नहीं लूँगा अपनी टीम में, और कैरियर का स्टैट्स, जो इनका ओवरऑल कैरियर का स्टैट्स है वो भी ज़्यादा कुछ खास नहीं है, तो इसे ग्रैंड में रोटेट करोगे। राजनिक मगर हैं, बीस का एवरेज है, सात विकेट है, तो थोड़ा देख के चलोगे, ज़्यादा मैं हाईली रिकमेंडेशन दूंगा नहीं। चौ खुनलुंग के बारे में बात करेंगे, सत्रह का एवरेज, बावन विकेट है सैंतालीस मैच में, तो कुछ ज़्यादा बंदे ने तीर मारा है नहीं, तो मैं इनको ग्रैंड लीग में ही बोलूँगा सजेशन कि आप इनको रोटेट करो। पुलकित जैन तीन सौ बावन रन है, सोलह का एवरेज है, सड़सठ विकेट है, तो बंदे का बहुत तगड़ा वाला स्टैट्स है भाई, पैंतीस मैच में सड़सठ विकेट, दुगना से थोड़ा बहुत ही कम है, तो थोड़ा देख के चलोगे, अपनी टीम में ट्राई कर लोगे। रिदीप मोहन है, तिरपन मैच में सौ सौ रन है, बासठ विकेट है, तो ठीक ठाक ये भी आपके लिए स्टैट्स दे सकता है, देख के चलोगे। विशाल नेवर आ, मुझे कुछ खास लगा नहीं है, ग्रैंड लीग फोकस करोगे। तो दोस्तों यहाँ से मैंने आपको सारे प्लेयर के बारे में डिटेल से बता दिया, बाकी बेंच का प्लेयर आप यहाँ से देख लो, स्क्रीनशॉट चाहो तो आप ले सकते हो, बाकी इनमें से अगर कोई खेल जाएगा तो मैं टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से जो भी कुछ मैंने आपको शेयर किया है, समझाया है, I hope आप समझ गए होंगे। सबसे पहले वीडियो को आप लाइक वगैरह कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना, ठीक है। इन्वेस्टमेंट प्लान अगर मैं बता दूँ आपको तो किसी मैच में आप हंड्रेड रुपीज़ खेल रहे हो तो इस मैच में देखो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट अपना बजट का खेलना, तीन मेंबर वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना, और हंड्रेड अगर देखो कब ज्वाइन करना तो ये मैं बता दूँ, और किसी मैच में आप सौ रुपये खेल रहे हो तो पचास रुपये अभी ज्वाइन करो और पचास रुपये तब ज्वाइन करना जब मैं आपको टीम दे दूंगा टेलीग्राम पर, तो ठीक है। तो बाकी सारा कुछ मैंने आपके साथ शेयर कर ही दिया है, चलेंगे जल्दी से dream11 पे, वहाँ चल के dream11 का टीम क्रिएट करेंगे। तो दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से देखो इरफान अंसारी, डी कृष्णन दास और ए ठाकुर, इनमें से कोई भी खेलेगा नहीं ट्राई करना है। स्मॉली के लिए तीनों को ग्रैंडली में रोटेट करोगे। यहाँ से जुबेर अहमद आपके लिए बेस्ट पिक है, इसे इसे बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करोगे, अपने टीम में कंफर्म लेकर के चलोगे, ठीक है। बैटिंग सेक्शन पे हम लोग आ जाते हैं तो पी बोरा, डी दास और आ, ए दत्ता आपके लिए बेस्ट पिक है, तीनों में से किसी को भी ड्रॉप मत करना, नहीं तो फिर आपको ड्रॉप कर देगा ये तीनों, ठीक है। बाकी यहाँ से सूरज राज कोनवर है, ये भी आपके लिए अच्छे खासा चॉइसेस में रहेगा, because इसका भी स्टैट्स बोलता है भाई और बंदा तगड़ा वाला स्टैट्स रखता है, ठीक है। तो थोड़ा ये भी देख के चलोगे। सो संभव अग्रवाल है, मुझे तो कुछ खास लगा नहीं है, ग्रैंडली फोकस करोगे। बाकी यहाँ से कोई खेलेगा भी तो ग्रैंडली में ही फोकस करोगे। उसके बाद आते हैं हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन पे, B Dev, B S Barman, B Chetri और पी जैन आपके लिए चारों इंपॉर्टेंट पिक है, चारों में से किसी को भी ड्रॉप नहीं करोगे आप, ठीक है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं यहाँ से बॉलिंग सेक्शन पे, Rahul Singh, Riddhi Mohan, B Never. B Never को तो मैं लेना नहीं चाहता हूँ बॉलिंग सेक्शन से, और लेकिन इनसे बेटर कोई और चॉइसेस है ही नहीं, तो मुझे इनको लेना पड़ रहा है भाई। अदर किसी फैंटेसी ऐप पे अगर आप खेल रहे हो जहाँ पर आप एक बॉलर को ही रख सकते हो तो अपने टीम में किसी और प्लेयर को रोटेट कर लेना, या जैसे कि यहाँ से सूरज कॉन्वर को रख लेना बी तेवर के प्लेस पे, या फिर एस देव के साथ जा सकते हो। तो ये भी के लिए हमारी टीम हो गई है। कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ से पहले मैं बता दूँ आपको, तो एस बर्मन मेरे कैप्टन है, तो ये बिल्कुल भी हमारी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे ही देने वाला हूँ, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल ही मत भूलना। हो सकता है मैं रिवर्स भी कर दूँ कैप्टन वाइस कैप्टन जब मैं फाइनल टीम दूँ तो, ठीक है। तो ये भी थोड़ा देख के चलोगे। टॉस पे बहुत ज़्यादा ही डिपेंड करेगा मैच, तो टॉस के होने के बाद ही मैं बताऊँगा कि आपको कैसा क्या करना है। ऐसे तो मैंने आपको इन्वेस्टमेंट प्लान बता ही दिया है कि कैसा आपको इन्वेस्टमेंट करना है इस मैच में। तो जो कुछ भी होगा हम लोग टेलीग्राम पे बात कर लेंगे। इन्वेस्टमेंट प्लान बता दिया है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। रोजाना आपको तीन से चार वीडियो मेरे इसी चैनल पर देखने को मिल जाने वाले हैं। टेलीग्राम से जुड़ना भी मत भूलना। तो चलो जल्दी ही मिलते हैं हम लोग, मतलब बहुत जल्द मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।